Hello student, welcome to Python made easy classes. Student, आज हम देखने जा रहे हैं अपना python का पहला प्रोग्राम और इसमें हम क्या करेंगे, एक मैसेज प्रिंट करवाएंगे और देखते हैं कि कैसे रन किया जाता है कोई भी python प्रोग्राम। तो देखिए, सबसे पहला पेज जो मेरे सामने ओपन हुआ है वो है सेल। अगर आपका कोड एक लाइन का है तो आप यहाँ कर सकते हैं, नहीं तो फिर जैसे मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि अगर मल्टीपल लाइंस का कोड लिखना हो तो दूसरा पेज ओपन करेंगे, नया पेज ओपन करेंगे। तो मेरा तो एक ही कोड, एक ही लाइन का कोड है। चलिए एक बार इस पे देखते हैं, फिर उस पे भी देखेंगे, पहले सेल पे देख लेते हैं। तो चलिए एक मैसेज प्रिंट करवाते हैं सबसे पहले। तो लिखिए print welcome to Python made easy classes और आप एंटर कीजिए। देखिए आउटपुट जस्ट ही नीचे आ गया, यानी कि आपको यहाँ कोई रन करवाने की ज़रूरत नहीं है, कंपाइल करने की ज़रूरत नहीं है। ये तुरंत क्या करेगा, आपको आउटपुट दे देगा। ठीक है, और चलिए एक बार उस पर भी करके चेक करते हैं। फाइल पे, नया फाइल पे जाइए, न्यू फाइल पे क्लिक कीजिए और यहाँ भी एक बार करके चेक करते हैं कि यहाँ कोड कैसे लिखते हैं। तो चलिए लिखते हैं, सेम कोड ही लिखते हैं और देखते हैं कैसे रन करवाते हैं। Print welcome to Python made easy classes. हम देखिए हमने क्या कर दिया, एक कोड लिखा ये, और ये मैसेज है welcome to Python made easy classes. इसको हम रन करते हैं और देखिए रन कैसे किया जाता है। आप जाइए रन पे, यहाँ क्लिक करिए, रन मॉड्यूल। तो ये क्या बोल रहा है, source must be saved, okay. तो रन करवाने से पहले आपको सेव करना पड़ेगा। तो चलिए हम पहले सेव करते हैं फाइल को। फाइल पे जाइए और सेव एज पे जाइए, जहां आप सेव करना चाहते हैं वहां सेव कर दीजिए। मैं भी डेस्कटॉप पे सेव कर रहा हूं और इसका नाम दे रहा हूं टेस्ट डॉट पी वाई। अच्छा, यहाँ देखिए दोस्तों, dot P Y dot P Y extension है और जो फाइल का नाम है वो है टेस्ट। तो आप कोई भी फाइल सेव करेंगे python का तो आपको डॉट पी वाई लगाना पड़ेगा, क्योंकि ये एक्सटेंशन है python का। तो ये आप लोग ध्यान रखिएगा। तो सेव पे क्लिक कीजिए Do you want to replace it? या पहले बनाया, इसको रिप्लेस करते हैं। अब रन करिए, देखिए रन मॉड्यूल पे क्लिक कीजिए, देखिए मेरा ये आ गया welcome to Python with Ejee classes. ठीक है, तो ये मेरा कोड रन हो चुका है। चलिए दोस्तों, thank you.